नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। जुलाई मंथ में 23 तारीख से लेके 31 तारीख तक का current affairs जो है उसको अपन इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ ही जुलाई मंथ का वीडियो जो है वो ख़त्म हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट करें। सबसे पहले क्या आ गया, ब्लैंक स्लाइड, समझ गए होंगे साहित्यकार। तो आज हम एक महिला साहित्यकार जो है ना उनको पढ़ेंगे, एक नहीं असल में दो पढ़ेंगे। नाम क्या है, तो नाम है शकुंतला जी। समझ में आया? अब मैंने क्या कहा, दो, तो एक है शकुंतला तरार और दूसरी है शकुंतला वर्मा। तो शकुंतला शब्द याद रखना है, इससे दो महिला साहित्यकार हैं, शकुंतला तरार, दो से भी ज़्यादा है लेकिन इस वीडियो में दो पढ़ रहे हैं, शकुंतला तरार और दूसरी है शकुंतला वर्मा जी। ठीक है, अब याद रखना आप बीएनसी मिल तो पढ़े होगे छत्तीसगढ़ में, तो बी और एन जो है आप शकुंतला तरार मैडम में लिख दीजिए, बचा क्या सी, इसे लिख दीजिए शकुंतला वर्मा मैडम में। ठीक है, अब बी से देखिए क्या है, तो बी से इनकी रचना है, पहली क्या है, बन कहना। तो शकुंतला तरार जी की पहली रचना बन कहना। दूसरी क्या है, बेटियां छत्तीसगढ़ की। तो बी से क्या है, बन कहना, बेटियां छत्तीसगढ़ की। एन से क्या है, तो एन से है नारी संबल, ये एक त्रैमासिक पत्रिका, क्वार्टरली मैगजीन। तो जब से हमारे राज्य का गठन हुआ तब से शकुंतला तरार जी इसका संपादन कर रही हैं लगातार, नारी संबल का। समझ में आया, एडिटर यही हैं। तो शकुंतला वर्मा जी पर आ जाते हैं। तो सी से है छत्तीसगढ़ी लोक जीवन और साहित्य। क्लियर है? तो मैंने क्या कहा था, जब हम इस वीडियो में पढ़ेंगे क्या साहित्यकार, तो एक शब्द याद रख लेना, शकुंतला। इससे दो महिला साहित्यकार हैं, एक है शकुंतला तरार जी और दूसरी हैं शकुंतला वर्मा जी। फिर मैंने क्या कहा था, बी एन से मिल याद रख लेना, तो बी और एन शकुंतला तरार जी में लिखिएगा, सी लिखिएगा शकुंतला वर्मा जी में। बी से क्या बताया इनकी रचना, बन कहना, बेटियां छत्तीसगढ़ की। एन से बताया नारी संबल।
और शकुंतला वर्मा जी में मैंने क्या बताया है, छत्तीसगढ़ी लोक जीवन और साहित्य। चलिए, तो यहाँ पर क्या हुआ, हमने देख लिया साहित्यकार वाला सेक्शन। अब आ जाते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चंस पे। तो क्या था, छत्तीसगढ़ के नवीन पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री, पता अच्छा है आपको, रविंद्र चौबे जी बने हैं। ठीक है, चलो अगला जो है वो क्या है, सिंगापुर में आयोजित ग्रिड पुरस्कार समारोह जो है उसके बारे में सही कथन। तो छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ और जगदलपुर और कोरबा जो है यहाँ की दो महिलाओं, जो महिला स्व सहायता समूह है, उनको क्या किया गया है, पुरस्कृत किया गया है। तो ठीक बात है, ये देखे ही थे। फिर नाम याद होगा, पद्मिनी बघेल जी, बेलाबाई कश्यप, बकावंड वनधन क्षेत्र केंद्र की। उसके अलावा डोंगा नाला वनधन केंद्र की सदस्य सुश्री सरोज पटेल और फूलाबाई नेती, इनका भी नाम आपको ध्यान में होगा। तो ये सब स्टेटमेंट क्या है, सही है। तो अपन को सही चयन करना था, तो एक दो तीन तीनों क्या है, सही है। अगला क्या है, सभी शासकीय अनुदान प्राप्त स्कूलों में गेड़ी नृत्य प्रतियोगिता का आयोजन कब करना है? हरेलीम कर ही गाऊ, कब कर ही, हरेलीम चढ़ते आदमी मन गेड़ी। नेक्स्ट, उमंग के बारे में सही कथन। तो बच्चों में सही पोषण देखरेख का कार्यक्रम है, ठीक है, मोबाइल ऐप नहीं है, इसलिए के सही। अगला क्वेश्चन, सही कथन का चयन करना है। प्रति हेक्टेयर औसत मत्स्य उत्पादन बढ़कर दस हजार मीट्रिक टन हुआ है क्या? नहीं, चार हजार हुआ है। पहला स्टेटमेंट गलत। मत्स्य बीज उत्पादन के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ छठवें स्थान पर है? नहीं, पांचवें स्थान पर है, गलत। और मत्स्य उत्पादन में पांचवें स्थान पर है, ये भी गलत, पांचवें नहीं, मत्स्य उत्पादन में छठवां है और बीज उत्पादन में क्या है, पांचवा है। क्लियर है? तो तीनों स्टेटमेंट क्या आया, गलत। तो यही बताना है आपको, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, आपको बताना क्या था कि कौन सा सही है, तो सबेज गलत है, तो ऐसा तो कोई स्टेटमेंट मिल नहीं रहा है, इसलिए अपन क्या ले लिया, इनमें से कोई नहीं। चलो अब स्टार्ट करते हैं, क्या पहला टॉपिक देखते हैं, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ। ठीक है भाई, शुरुआत कब की गई है? हरेली तिहार। इस बार हरेली कब पड़ा था? अट्ठाईस जुलाई को पड़ा था, ऐसा मेरे को याद आ रहा है, सही हूँ कि नहीं मेरे को बताना कमेंट करके। अब ये हरेली मनाया कब जाता है, इसको भी ध्यान में रखना। वाह, ऐसे थोड़े करने का रहा रहा। हरेली मनाया जाता है सावन अमावस्या के दिन। कब मनाया जाता है? सावन मास की अमावस्या के दिन हरेली त्योहार जो है उसको मनाया जाता है। इस बार अट्ठाईस जुलाई को मनाया गया था। ठीक है, अब इस दिन हुआ क्या, एक ठो गांव है जिसका नाम है करसा। कहाँ है? तो पाटन विकासखंड, Durg जिला। तो गांव क्या है? करसा। विकासखंड क्या है? पाटन। जिला क्या है? Durg.
वहाँ पर बेसिकली हुआ क्या, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने महतारी न्याय रथ, समझ में आया, इसकी क्या करी, शुरुआत करी। ठीक है, तो बेसिकली क्या है, हमारे राज्य की छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग जो है, तो हमारे राज्य का जो महिला आयोग है उसने क्या किया है, एक ऐसी पहल की है जिससे क्या किया जाएगा, तो महिला जो है उनको उनके जो संवैधानिक अधिकार हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं और कानून जो है उन सब की क्या दी जाएगी, जानकारी। क्यों जानकारी देंगे? ताकि उनके साथ कभी कुछ गलत हो रहा हो या कुछ ऐसा हो तो उनको क्या हो, इन्फॉर्मेशन हो, तो वो लोग क्या हो, जागरूक हो। तो महिलाओं को क्या किया जाएगा, उनके संवैधानिक अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, इसके अलावा जो कानून है, लॉज हैं, उसकी जानकारी दी जाएगी, जिससे वो क्या हो, जागरूक हो। और जागरूक हो तब उनमें क्या बढ़ जाए, आत्मविश्वास बढ़ जाए, कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। क्लियर है? अब ये किस माध्यम से दी जाएगी, तो इसके लिए महतारी न्याय रथ जो है उसको चलाया जाएगा। समझ में आया? तो पहला जो चरण है ना, उसमें नौ जिलों में इसे चलाया जाएगा। कितने जिलों में? नौ। कौन कौन से नौ ठो हैं भाई, बता देता हूं आपको। तो सबसे पहले एक जिला है राजनांदगांव, के बाद दूसरा है दुर्ग, तीसरा क्या है Raipur, चौथा क्या है महासमुंद। तो राजनांदगांव हो गया, दुर्ग हो गया, Raipur हो गया, महासमुंद, ये चार एक लाइन से है। फिर ऊपर चलो तो Raipur से लगा हुआ बलौदा बाजार, भाटापारा जिला, फिर जांजगीर चांपा, तो चार और दो छः हो गया। अब क्या करना, तो Raipur से आ जाना गरियाबंद हो गया सात, से आना धमतरी आठ, से आना कहाँ कांकेर, तो ये हो गया नौ जिला। समझ में आया? तो राजनांदगांव, दुर्ग, Raipur, महासमुंद, ये चार जिला एक लाइन में। फिर दो ऊपर बलौदा बाजार, जांजगीर, और उसके बाद क्या है, तीन ठो नीचे गरियाबंद, धमतरी और कांकेर। तो इन नौ जिलों में चलाया जाएगा। ठीक है, आगे बताता हूँ। अब बेसिकली इसे या इसका संचालन किसके माध्यम से किया जा रहा है, तो डीएमएफ, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, जिला खनिज न्यास। तो बेसिकली 22 दिसंबर 2015 के दिन सरकार के द्वारा इसे नोटिफाई किया गया था, किसे, डीएमएफ को। अब इसकी स्थापना क्यों करी गई है, तो बेसिकली होता क्या है, जो खनन संक्रिया या माइनिंग ऑपरेशंस होते हैं, खनन संक्रिया या माइनिंग ऑपरेशंस, उसके कारण जो लोग प्रभावित हो गए या जो क्षेत्र एरिया इफेक्टेड है उससे, तो चाहे पीपल इफेक्टेड हो चाहे लोग इफेक्टेड हो, उनके विकास के लिए डीएमएफ का गठन किया गया है। समझ में आया? एक क्वेश्चन फेमसली पूछता है, छत्तीसगढ़ के कितने जिलों में अभी डीएमएफ का गठन हुआ है? तो 28 जिलों में हुआ है। समझ में आया? वो पाँच ठो तैंतीस मत करते रहा करो। मेरे एक जन नीचे कमेंट में लिखता है, सर पुराना मैप क्यों यूज़ कर रहे हो छत्तीसगढ़ का? तो अरे भाई नया मैप बना कहाँ है जी, जो पाँच ठो जिला है ना उसका फाइनल नोटिफिकेशन नहीं आया है अभी। समझ में आया? आप लोग क्या है फेसबुक वाले वीर हो, फेसबुक में भका भक देखे जिला बन गया करके तो रातों रात जिला बना दो, फिर कलेक्टर भी खुद ही बन जाना। चलो आगे, तो ये हो गया डीएमएफ। 22 दिसंबर 2015 को नोटिफाई किया गया है, 28 जिलों में बन चुका है डीएमएफ अभी, ठीक। अच्छा, उसके बाद खनिज संक्रिया से जो प्रभावित लोग हैं, क्षेत्र हैं, उसी के लिए, या माइनिंग ऑपरेशंस के कारण जो इफेक्टेड पीपल हैं या एरियाज हैं, उसी के लिए डीएमएफ का गठन किया गया है। और यही डीएमएफ का जो राशि है या जो फंड है उसी से महतारी न्याय रथ को चलाया जाएगा। कब चालू हुआ है? तो हरेली के दिन। हरेली कब होता है? सावन अमावस्या। समझ में आया? इस महीने मेरे को, इस साल, महीना क्या यार, इस साल मेरे को ऐसा लग रहा है 28 जुलाई को हम लोग हरेली मनाए थे। क्लियर है ये बात? ठीक है। शुरुआत करसा ग्राम से हुई है, पाटन विकासखंड Durg जिले में आता है। प्रथम चरण में 9 जिलों में चलाया जाएगा, ये भी आपको मैं बता दिया हूँ। अब इसके माध्यम से क्या किया जा सकेगा? तो यहाँ पर महिलाएं अगर उनको कोई समस्या है तो आवेदन दे सकेंगी। समझ में आया? तो जो महिला आयोग है वो कोशिश करेगी कि इनके आवेदन का क्या किया जाए, वहीं पर रेजोल्यूशन किया जाए, निराकरण किया जाए या जल्द से जल्द किया जाए, मान लेते हैं। इसके अलावा हर जो महतारी न्यायरथ है उसमें 2 जन अधिवक्ता होंगे, एडवोकेट्स। समझ में आया? जो महिलाओं की समस्याओं को सुनेंगे और लीगल एडवाइस देंगे, उनको क्या करेंगे? सलाह देंगे। क्लियर है ये बात? ठीक है भाई। इसके अलावा ये जो न्याय रथ है इसमें एलईडी का बड़ा-बड़ा स्क्रीन लगाया जाएगा और छोटी-छोटी शॉर्ट फिल्म्स दिखाई जाएंगी। समझ में आया? तो कानूनी अधिकारों या प्रावधानों से संबंधित बहुत सारी छोटी-छोटी शॉर्ट फिल्म्स हैं जो कि राष्ट्रीय लेवल पर पुरस्कृत हैं। समझ में आया? तो ऐसी सभी फिल्मों को दिखाया जाएगा ताकि महिलाएं उसको देखकर क्या हो सके, मोटिवेट हो सके या इन्फॉर्म्ड हो सके, मतलब उनको जानकारी मिल सके। क्लियर है ये बात? ठीक। अच्छा, छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की अभी वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर किरणमयी नायक है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। और सूत्र वाक्य महतारी न्यायरथ का क्या है? बात है अभिमान के, महिला मन के सम्मान के।
बात है अभिमान के, महिला मन के सम्मान के। चलो आगे बढ़ जाते हैं। चलिए अब क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहले प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बता देता हूं, इसकी शुरुआत कहां से हुई, एक क्वेश्चन। कितने जिलों में जाएगा, दो क्वेश्चन। महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है, तीन क्वेश्चन। सूत्र वाक्य क्या है, टैगलाइन क्या है, चार क्वेश्चन। किसके माध्यम से चलाया जा रहा है, पांच क्वेश्चन बन गया। क्लियर है ये बात, ठीक। कब शुरुआत की गई है, ये भी अगला क्वेश्चन बन सकता है एमसीक्यू में, ठीक। अच्छा, डिटेल में पूछेगा तो क्या करेगा, बोलेगा कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, उद्देश्य क्या था, नीचे लिख देगा और उसके बाद बोलेगा सही कथनों का क्या करिए, चयन। तो आपको याद रखना है उद्देश्य भी, कई महिलाओं को क्या करना है, उनके जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, संवैधानिक अधिकार हैं, और जो कानून है उसकी क्या देना, जानकारी देना और जागरूक बनाना। क्लियर है ये बात। मेंस की अगर मैं बात करूं तो सीधा सीधा इसका उद्देश्य क्या है, इसको थर्टी वर्ड्स में पूछ सकता है, या इस रथ के बारे में आपको थर्टी वर्ड्स में या सिक्सटी वर्ड्स में लिखने को दे सकता है, ठीक है। तो यहां से दो क्वेश्चन बन सकते हैं। उद्देश्य लिखेंगे थर्टी वर्ड्स में तो चार लाइन रहेगा, उद्देश्य इसका डेढ़ लाइन का है, तो जरूर बताइएगा शुरुआत कब से की गई, किस माध्यम से चल रहा है। सिर्फ उद्देश्य पूछे तो भी इन दो पॉइंट्स को जरूर बता देना, क्योंकि जगह रहेगी आपके पास, ठीक है। अच्छा, एक और बात, किस सेक्शन से आ सकता है, तो पेपर नंबर पाँच जो है उसका पार्ट वन छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, उसमें महिला सशक्तिकरण वाला जो सेक्शन है, तो महिला सशक्तिकरण हो रहा है यहाँ पर, महिलाओं को सशक्त किया जा रहा है, उनको जानकारी दी जा रही है ताकि वो इन चीज़ों के बारे में जानकार रहें और उनका क्या हो, आत्मविश्वास बढ़ सके। तो एक इसमें आ सकता है। इसके बाद पेपर नंबर सेवन का जो पार्ट वन है, जहाँ पर कल्याणकारी विकासात्मक कार्यक्रम है, समझ में आया, डेवलपमेंटल जो वर्क्स वाला जो सेक्शन है, पेपर नंबर सेवन का पार्ट नंबर वन कल्याणकारी विकासात्मक कार्यक्रम, ठीक है, उसमें भी थर्टी वर्ड्स में ये पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। एक चीज़ और, जब हरेली आ ही गई है तो मैं आपको थोड़ा सा समा थोड़ा सा समा देता हूँ, क्या थोड़ा समझा देता हूँ। तो सावन मास जो है इसकी अमावस्या, सावन अमावस्या के दिन हम लोग ना तीन प्रकार के त्योहार मनाते हैं। पहला क्या है, हरेली। हरेली में क्या होता है, तो जो कृषि उपकरण होते हैं, उनकी पूजा की जाती है। एग्रीकल्चरल टूल्स जो है उसको वर्शिप किया जाता है। अमूमन होता क्या है, सावन के जस्ट पहले खेत में बोआई वोआई का काम हो चुका होता है, तो जो कृषि उपकरण है उनका उपयोग किया जा चुका होता है, तो उनको क्या किया जाता है, धन्यवाद दिया जाता है। समझ में आया? इसलिए कृषि उपकरण की पूजा, एग्रीकल्चरल टूल्स को क्या किया जाता है, वर्शिप किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा क्या होता है, तो नीम जो है, नीम के डारा उसको लगाते ही नहीं घर में, गाड़ी उड़ी में सब लोग लगा रहे थे, लइका मन सुबह सुबह आ जाते हैं, भैया ए भैया नीम के डारा लगवावे का तोर घर में पाँच रुपया देल पर ही करके। ठीक है, इसी दिन लोहार लोग क्या करते हैं, तो आप देखना घरों की चौखट पर आकर लोहा भी ठोकते हैं। अच्छा, इस दिन आपको पता होगा बहुत जादू टोना वाला भी एक आ, माहौल रहता है गांव में, ऐसा बोला जाता है कि बहुत जादू टोना होता है ये वो करके, तो इससे बचने के लिए गोबर से सवनाही चित्रकारी, सवनाही पेंटिंग भी की जाती है। ठीक है, अच्छा, अब हरेली की जब पूजा होती है कृषि उपकरणों की, तो क्या-क्या बनाया जाता है भोग में? बोबरा। बोबरा मतलब क्या होता है? ये मीठा चीला, मीठा चीला बोबरा बोलते हैं। ठीक है, तो गेहूं आटा का चीला रहता है ये, चावल आटा का नहीं, गेहूं आटा का, और गुड़। ठीक है, उसके अलावा क्या बनाते हैं? गुलगुला। गुलगुला मतलब मीठा भजिया। ठीक है, वही गेहूं आटा वाला, और इसमें बेसिकली गुड़ मिला के बनाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा गांव में बच्चे लोग क्या चढ़ते हैं? गेड़ी चढ़ते हैं। ठीक है, चलो ये पहला त्योहार है। दूसरा, बस्तर अंचल में खासकर अगर आप देखो तो जनजाति लोग क्या मनाते हैं? आमुन्स तिहार। समझ में आया? आमुन्स तिहार बुक्स को पढ़ोगे तो लिखेगा बस्तर में जनजातियों के द्वारा, मतलब पर्टिकुलरली ये नहीं कह सकते कि यही जनजाति बस बनाती है, बाकी दूसरी जनजातियां नहीं मिलाती मनाती, ऐसा नहीं कह सकते। ठीक है, आमुन्स तिहार में क्या होता है, तो जो पशु होते हैं ना, उनके उपचार में जो भी औषधि इस्तेमाल होती है, खासकर रसना और सतावरी, तो कैटल जो है उनको ट्रीट करने के लिए जो मेडिसिनल प्लांट्स यूज होते हैं, रसना और सतावरी खासकर, ठीक है, इनकी क्या की जाती है, पूजा की जाती है। तो औषधियों की पूजा जो पशु उपचार में काम आती है, आमुन्स तिहार। और इसी दिन बस्तर दशहरा की शुरुआत भी होती है, स्टार्ट होता है सावन अमावस्या, 75 दिन चलता है, ठीक है। प्रीम पूछा भी था, विश्व का सबसे लंबा चलने वाला त्योहार, आंसर लिया था बस्तर दशहरा, मेंस में एक बार लिखने के लिए भी आया है। तो जो प्रथम चरण होता है इसको क्या बोलते हैं? पाटा जात्रा। समझ में आया? तो बेलारी एक ग्राम है। अब जो मैं बता रहा हूँ ना, ये सहपीडिया से बता रहा हूँ, सर्च करके देख लेना, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर का है वो। तो बेलारी ग्राम से साल वृक्ष का एक मोटा तना लाया जाता है, जिसको क्या बोलते हैं? टुरुलु खोटला। इसकी क्या की जाती है? पूजा की जाती है। तो जगदलपुर में मां दंतेश्वरी का जो मंदिर है उसका जो सिंह द्वार है, समझ में आया, सिंह द्वार के सामने इसको रखा जाता है टुरुलु खोटला को, और क्या की जाती है? पूजा। पाटा यात्रा मतलब लकड़ी की पूजा का पर्व है कह लो। समझ में आया? तो शुरुआत हो गई किसकी? बस्तर दशहरा की। बस्तर में जनजाति लोग क्या मना लिए? आमुन्स तिहार। हम लोग क्या मनाए? हरेली तिहार। तो सावन मास की अमावस्या को इतने सारे त्यौहार होते हैं। चलो एनीवेज आगे बढ़ जाते हैं, ये भी हो गया। अगला क्या है? ये मौका छूटे ना अभियान। तो बेसिकली ध्यान रखना, अगस्त मास का जो पहला सप्ताह होता है, 1 अगस्त से 7 अगस्त तक इस बार, इसे ना विश्व स्तनपान सप्ताह, वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक के रूप में क्या किया जाता है? मनाया जाता है। ठीक है, हर साल मनाया जाता है। इस साल भी 2022 में मनाया जा रहा है। हर साल का थीम होता है, वैसे इस साल का भी थीम है। थीम क्या है? Step up for breast feeding education and support. तो स्तनपान शिक्षा और सहायता के लिए क्या करना है? कदम बढ़ाना है। बेसिकली क्या है ना, ब्रेस्ट फीडिंग और स्तनपान जो है ये माता और बच्चे दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सही समय पर ब्रेस्ट फीडिंग माताएं स्टार्ट नहीं करती तो उनको भी क्या होता है, शारीरिक समस्याएं आती हैं और ब्रेस्ट कैंसर जैसी गंभीर बीमारियां होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, और बच्चे तो आपको पता है, बच्चे के सही पोषण के लिए माँ के दूध से बेहतर कुछ भी नहीं है। बच्चे में अगर अच्छा इम्यूनिटी डेवलप करना है, रोग निरोधक क्षमता अच्छी डेवलप करनी है, तो माँ का दूध जो है वो सबसे बेहतरीन होता है। ठीक है, तो इसी के बारे में लोगों को शिक्षित करना है और लोगों को सहायता देनी है, यही थीम है इस बार का। असल में हो क्या रहा है, वर्ष 2015-16 की तुलना में 2021 को अगर देखें तो स्तनपान की जो प्रारंभिक शुरुआत है, मतलब early initiation of breast feeding, मतलब कितने लोग जल्दी से जल्दी सही समय पर स्तनपान की शुरुआत कराते हैं, इसकी जो दर है उसमें गिरावट आई है। मान लो पहले पचास लोग कराते होंगे तो अब बीस लोग करा रहे हैं। इससे क्या होगा, तो महिला स्वास्थ्य जो है या मातृ स्वास्थ्य जो है, मदर का जो हेल्थ है उसमें गिरावट आएगी और बच्चे क्या होंगे, धीरे धीरे उनके पोषण में भी, उनका जो न्यूट्रिशन लेवल है उसमें भी क्या होगा, गिरावट आएगा। ठीक है, तो इसी को क्या करना है, बढ़ाना है, इस दर को जो कम हो रही है उसको बढ़ाना है। उसी के लिए ये मौका छूटे ना करके टैगलाइन करके क्या है, एक अभियान जो है उसको चलाया जा रहा है। ठीक है, अब इसमें बेसिकली होगा क्या कि जो स्वास्थ्य विभाग है और महिला एवं बाल विकास विभाग है, इसका जो अमला है, अमला मतलब इसके जो लोग हैं, ग्राउंड फोर्स है इनका, ये क्या करेगा, मदर्स से जाकर गृह भेंट करेगा, मतलब उनके घर पे जाकर मिलेगा। समझ में आया? और उनको क्या देगा, इंफॉर्मेशन, जानकारी किसके बारे में, स्तनपान मतलब ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में। शिशुएं लिखा हुआ है, शिशुओं के उचित पोषण जो बच्चों में ऑप्टिमम न्यूट्रिशनल लेवल होता है इसके बारे में देगा सही शिक्षा, और प्रॉपर उनका जो देखभाल है और स्वास्थ्य संबंधित जानकारी, मतलब हेल्थ रिलेटेड पूरा इंफॉर्मेशन। तो ब्रेस्ट फीडिंग, उसके अलावा बच्चों में न्यूट्रिशन और उनके हेल्थ से रिलेटेड पूरी जानकारी जो है ये लोग मिल के क्या करेंगे, माताओं को देंगे, ताकि उनको पता चले कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो दोनों को बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, मदर को भी और बच्चे को भी। और क्या किया जाएगा, तो जो एक वर्ष के कम के शिशु हैं, मतलब ऐसे बच्चे हैं जिनका एज क्या है, एक साल से भी कम है, उनका जो न्यूट्रिशनल लेवल है ना उसको देखा जाए कितना है करके। समझ में आया? और क्या लगाए जाएंगे, तो ठीक है, वैक्सीनेशन किया जाएगा उन लोग का। ठीक है, तो ये मौका छूटे ना अभियान बहुत इंपॉर्टेंट है। पेपर नंबर पाँच जो है उसके पार्ट वन में, भाग एक में आप इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इवन स्वास्थ्य से संबंधित कोई ऐसे आएगा तो भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। थर्टी वर्ड्स में आप रेडी कर लीजिएगा ये मौका छूटे ना अभियान क्या है। ठीक है, इसके ऊपर बताना है करके। ठीक, अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि प्री की अगर बात करें तो सीधा पूछ सकता है कि ये मौका छूटे ना अभियान किससे संबंधित है, ऑप्शंस दे देगा और आपको बोलेगा आपको सही ऑप्शन पर टिक करना है कि कौन सा सही है। क्लियर है ये? ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, वजन त्योहार। अब वजन त्योहार का उद्देश्य क्या है, तो प्रदेश में छः वर्ष के कम आयु के जो बच्चे हैं, तो ऐसे चिल्ड्रन हैं जिनका एज सिक्स से कम है, उनमें क्या करना है, कुपोषण के स्तर की जांच करनी है कि क्या उनमें माल न्यूट्रिशन है, कुपोषण है, कि वो लोग नरिश्ड हैं, पोषित हैं। ठीक है, और क्या करना है, जो समुदाय है, कम्युनिटी है, उसको सुपोषण के प्रति जागरूक बनाना है। समझ में आया? तो बेसिकली छः वर्ष के कम के जो बच्चे हैं एज में, देखना है कि कहीं वो लोग कुपोषित तो नहीं है, और साथ में जो समुदाय है, कम्युनिटी है, उसको सुपोषण के प्रति जागरूक बनाना है कि बच्चों में कैसा है, पोषण अच्छा होना चाहिए। अब उसके लिए क्या है, सभी आंगनबाड़ी जो हैं हमारे राज्य छत्तीसगढ़ के, उनमें वजन त्योहार इस साल शुरू किया गया, हर साल चलता है। समझ में आया? इस साल भी चल रहा है। एक अगस्त से तेरह अगस्त 2022 तक इसकी क्या है, अवधि है। अब यहाँ पर जब माताएं या पालक बच्चों को लेकर जाएंगे तो शून्य से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनका वजन किया जाएगा, ऊंचाई के अनुसार वजन देखा जाएगा कि इसका रेशो कैसा है, हाइट टू वेट। इसके अलावा और एज टू हाइट रेशो, मतलब उम्र के साथ उनकी ऊंचाई कितनी है। तो शून्य से छः वर्ष के बच्चे जब आंगनबाड़ी जाएंगे तो दो चीज़ों को देखा जाएगा, हाइट और वेट का रेशो एक, समझ में आया कि ऊंचाई के अनुसार वजन कितना है। दूसरा एज और हाइट का रेशो, मतलब उनका जो एज है उसके अनुसार उनकी ऊंचाई कितनी है। ठीक है। अच्छा, अब बेसिकली होगा क्या, ऐसे बच्चे जिनका वजन कम है उन्हें चिन्हित किया जाएगा कि ऐसे कौन-कौन से बच्चे हैं जिनका वजन कम है। उसके बाद फर्दर डिटरमाइन किया जाएगा कि उनमें कुपोषण की और क्या स्थिति है, मतलब कितने ज़्यादा ये लोग कुपोषित हैं, कुपोषित हैं या कितना ज़्यादा इनमें मैल न्यूट्रिशन है। और उसके बाद एक कार्य योजना बनाई जाएगी, मतलब कह लो एक ठो प्लान बनाया जाएगा कि किस प्रकार से ये जो कुपोषण है इसको क्या करना है, ख़त्म करना है। समझ में आया आपको? अच्छा, अब इसका आयोजन कौन-कौन सा विभाग मिलके कर रहा है, तो बट ऑब्वियस सी बात है महिला एवं बाल विकास विभाग हो गया, इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग, फिर जिला पंचायत और नगर पालिका, ये सब लोग आपस में कोऑर्डिनेट करके क्या करेंगे, तो ये जो प्रोग्राम है वजन त्योहार, समझ में आया, इसका क्या करेंगे ये लोग क्रियान्वयन करेंगे। ठीक है, एग्जीक्यूशन करने वाले हैं। वजन त्योहार वंस अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री में पूछ सकता है पहला क्वेश्चन, कब से कब तक चला, अवधि कितने वर्ष के बच्चों तक का होता है करके एक क्वेश्चन ये हो सकता है प्री में। ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेंस में है, वही पेपर नंबर पाँच का पार्ट वन थी, सीधा थर्टी वर्ड्स में वजन त्योहार के ऊपर आप लोग एक क्वेश्चन रेडी कर लेना कि वजन त्योहार क्या है, या इस पर एक टिप्पणी करिए, तो थर्टी वर्ड्स में एक क्वेश्चन हो जाएगा। इसके अलावा स्वास्थ्य से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो भी इसमें वजन त्योहार जो है वो काम में आ जाएगा। चलिए आगे क्या है, तो एग्रीकल्चर ड्रोन सोल्यूशन और एग्री एम्बुलेंस। तो फिर से वही दिन था क्या, हरेली, 28 जुलाई वाला, और फिर से वही गांव था करसा, Durg जिले का। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जी ने क्या किया, कंप्लीट एग्रीकल्चर ड्रोन सोल्यूशन की लॉन्च, लॉन्चिंग की है। कंप्लीट एग्रीकल्चर ड्रोन सोल्यूशन मतलब कृषि कार्यों में किसका इस्तेमाल किया जाएगा, ड्रोन। उड़ने वाला रोबोट नहीं है जी, चारों मुड़ ऐसा पंखा लगा रहता है, उसी को ड्रोन बोलते हैं। तो अंग्रेजी शब्द बहुत बड़ा है, ड्रोन मतलब उड़ने वाला रोबोट और का, ठीक है, जिसे रिमोट के माध्यम से चलाया जाता है, आदमी नहीं बैठा होता उसके ऊपर, ठीक। इसी के साथ देश में पहली बार एग्री एम्बुलेंस और एग्रीकल्चर ड्रोन का फर्स्ट इस्तेमाल किया जा रहा है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। इस काम को किस मॉडल से किया जाएगा, PPP, public private partnership. Public मतलब कोई सरकार, सीधा सी बात है पब्लिक, और प्राइवेट मतलब कोई प्राइवेट कंपनी। तो क्या हो, सरकार और प्राइवेट कंपनी के बीच में समझौते के माध्यम से यह कार्य को किया जाएगा। इसी पीपीपी मॉडल भी बोलते हैं। आकाश सर के इकोनॉमी वाले वीडियो में ज़रूर आप लोग पीपीटी मॉडल के बारे में सुने होंगे, मैं एकदम आसान शब्द में बता दिया। तो सरकार और प्राइवेट कंपनी के बीच में क्या होगा, पार्टनरशिप होगा, ठीक है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप ऐसा नाम है इस मॉडल का। अब इसमें क्या होगा, तो एक ठो जो मशीन है ड्रोन का, उसमें से लगभग 20 गांव को कवर किया जा सकेगा। तो एक ठो समूह बनाया जाएगा, उसी समूह के जो युवक होंगे, लोग होंगे, उनको ट्रेन किया जाएगा कैसे ड्रोन को चलाना है। अब ये ड्रोन इतना ज़बरदस्त कारगर है कि ये 4 एकड़ के खेत में आधा घंटे में क्या करेगा, दवाई छिड़क देगा। अब होता क्या है, जब किसान दवाई छिड़कता है ना, तो प्रॉपर जो छिड़काव है वो यूनिफॉर्म नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि ये मानवीय तरीके से कर रहे हैं हम लोग, कहीं कम हो गया, कहीं ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा इतने जगह में छूट गया, मान लो दवाई मिलाने में कम ज़्यादा हो गया। अब इसमें क्या है, आप बिल्कुल दवाई को नाप के मिला के डाल दो और ये पूरा सही यूनिफॉर्म तरीके से छिड़काव करेगा। तो छिड़काव बेहतर होगा तो उत्पादकता बढ़ जाएगी, सीधी सी बात है। अच्छा, दूसरा बात आप सोचो, अगर सामान्यतः एक किसान अगर इसको छिड़कने जाता है दवाई को तो एक एकड़ में लगभग 3 घंटा लग जाता है, तो 4 एकड़ करने में 12 घंटा, मतलब 1.5 दिन, और उसका काम क्या हो गया, सिर्फ आधा घंटा में। तो बेसिकली आप समझो किसान को क्या मिलेगा, एक्स्ट्रा समय। तो एक्स्ट्रा समय किसान किसी दूसरे काम में लगा सकेगा, और दूसरे काम में समय लगाएगा तो वहाँ से हो सकता है उसको आजीविका या लाइवलीहुड जो है उसका जनरेशन हो जाए। तो किसान को न सिर्फ कृषि में फ़ायदा होगा, उत्पादकता बढ़ जाएगी, बल्कि दूसरा फ़ायदा क्या होगा कि किसान को फ्री समय मिलेगा जिससे किसान दूसरा कुछ काम कर सकता है। हो सकता है उसका किराना दुकान हो तो वहाँ बैठ जाएगा, उसको देखेगा तो वहाँ से पैसा कमा लेगा, ठीक है, तो कुछ भी हो सकता है। इसके साथ ही क्या हो रहा है, तो एग्री एम्बुलेंस की सुविधा चालू हुई है। अब ये जो एग्री एम्बुलेंस है, इसके अंदर किसान जाकर सॉइल टेस्टिंग करा सकता है। अंदर मतलब ऐसा नहीं है कि खुसरे जाएगा उसके अंदर, लेकिन ऐसा बस है एक ठो एग्री एम्बुलेंस, तो वहाँ पर जाकर क्या हो सकता है, अपने सॉइल का सैंपल दे दे कि भाई इसका टेस्टिंग कर दो, इसमें बताओ क्या अच्छा दवाई डालना है, कौन सा खाद डालना है, कौन सा नहीं डालना है। इसके अलावा जैविक खाद जो है उसको भी एग्री एम्बुलेंस में क्या किया जाएगा, उपलब्ध कराया जाएगा। समझ में आया आप लोग को? तो ड्रोन का इस्तेमाल भी किया जा रहा है, तो एग्रीकल्चर ड्रोन के माध्यम से दवाई छिड़काव किया जाएगा। एग्रीकल्चर एम्बुलेंस के माध्यम से क्या किया जा सकता है, तो सॉइल टेस्टिंग। देखो सॉइल टेस्टिंग के लिए लैब्स तो थे, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर एक मोबाइल एम्बुलेंस बन गया है जहाँ पर सॉइल टेस्टिंग भी हो सकेगी। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होंगी, लोगों को जानकारी मिल सकेगी, यहाँ से जैविक खाद उपलब्ध हो सकेंगे, ठीक है। तो दो चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें प्री पॉइंट ऑफ व्यू से, तो कब शुरुआत हुई, एक, ठीक। दूसरा, पहली बार कहाँ प्रयोग किया गया, दो क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन कहाँ से, तो ग्राम करसा, तीन हो गया। मेंस की पॉइंट ऑफ व्यू से देखें अगर आप, तो एक क्वेश्चन यहाँ पर नीचे मैंने दिया हुआ है, एग्रीकल्चर ड्रोन सोल्यूशन और एग्रीकल्चर एम्बुलेंस से होने वाले संभावित लाभों तथा चुनौतियों की क्या करें, व्याख्या करें। अब छत्तीसगढ़ का जो भूगोल वाला सेक्शन है पेपर फाइव का पार्ट थ्री, उसमें आ जाएगा। इसके अलावा साइंस का जो पेपर है पेपर नंबर फोर, उसके पार्ट थ्री से भी इस क्वेश्चन को क्या किया जा सकता है, पूछा जा सकता है। इसके अलावा ऐसे जो है अगर कृषि से संबंधित आ रहा है तो भी आप इसको क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद क्या है, उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य पावर 2047, ठीक है। तो आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, कई बार देख चुके हैं। तो इसमें 25 जुलाई से 30 जुलाई 2022 तक देश का या देश के जितने भी ज़िले हैं उसमें यह कार्यक्रम जो है उसे प्रस्तावित किया गया है। अब क्या प्रस्तावित किया गया, अब तो हो चुका है, ठीक है। तो हर ज़िले में क्या होगा, दो प्रमुख स्थल पर जो सांस्कृतिक कार्यक्रम है, जैसे कि नुक्कड़ नाटक हो गया, समझ में आ गया, या इसके अलावा कोई जो प्रदर्शनी स्थल है वहाँ पर पोस्टर बैनर लगा दो। इसके माध्यम से सरकार जितनी भी योजनाएँ चला रही है उसका क्या किया जाएगा, प्रदर्शन किया जाएगा। और आज़ादी के बाद से अभी तक जो बिजली व्यवस्था है उसमें कितने परिवर्तन हुए हैं, या इसमें क्या आधुनिकीकरण हुआ है, क्या नवीकरण हुआ है, क्या मॉडर्नाइजेशन हुआ है, इन सब के बारे में लोगों को बताकर जागरूक किया जाएगा। अब ये सेम प्रोग्राम जब पूरे भारत में चल रहा है तो छत्तीसगढ़ में भी चलेगा, तो हमारे यहाँ भी चलेगा, क्या चल चुका है, ठीक है। हमारे यहाँ भी क्या किया गया, तो बिजली के महत्व को बताया गया, ऊर्जा संरक्षण एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में, उसके बाद नवीनीकरण अक्षय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस के बारे में, और बहुत सारी विभिन्न योजनाओं के बारे में जानकारी जो है वो दी गई। क्लियर है?
इंपॉर्टेंस अगर देखें तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से कब से कब तक चला है पूछ सकता है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो थर्टी वर्ड्स में इसका एक तो आंसर रेडी कर लेना, ठीक है, पूछ सकता है। चलिए आज का जो लास्ट टॉपिक है उस पर आ जाते हैं, छत्तीसगढ़ में भूकंप। अब कोई विशेष एकदम ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक तो नहीं है कि सीधा प्रीम पूछ देगा, बट फिर भी यार जब हम लोग छत्तीसगढ़ में रहते हैं तो इतनी बेसिक जानकारी होनी चाहिए। तो एक डेट था ग्यारह जुलाई, दूसरा था उनतीस जुलाई। दोनों दिन जो कोरिया जिला है हमारा, उसका मुख्यालय है बैकुंठपुर, उसके आसपास भूकंप के झटके जो है वो क्या हुए, महसूस हुए। ग्यारह जुलाई के दिन तीव्रता रिक्टर स्केल पर फोर पॉइंट थ्री थी और उनतीस जुलाई के दिन बढ़कर ये हो गई फोर पॉइंट सिक्स। तो एज सच बहुत इंपॉर्टेंट ऐसा न्यूज़ नहीं है जो आपको पूछे कहाँ भूकंप का झटका आया था करके, बट फिर भी पता होना चाहिए बैकुंठपुर में आया था ग्यारह जुलाई, उनतीस जुलाई, जुलाई महीने में दो बार फोर पॉइंट थ्री और फोर पॉइंट सिक्स। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो को एंड करने से पहले कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य कार्यक्रम संबंधित है, ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस जिले में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। चलो मैं दे दिया हूँ, बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये मौका छूटे ना अभियान किससे संबंधित है, ऑप्शंस आपके पास हैं। अगला क्या है, चौथा नंबर, वजन त्योहार का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है, डेट दिया हुआ है। फाइनली क्या है, सही कथन का चयन करें, कथन दिए हैं, ऑप्शंस दिए हैं, सही का चयन करके आप ज़रूर कमेंट करिएगा प्लीज़। ठीक है, तो जो सही आंसर्स हैं इसको देखिए एक बार वीडियो को, और उसके बाद लास्ट में क्या करिए, कमेंट करके मुझे बताइए कौन से आंसर्स सही हैं या जो सही ऑप्शंस हैं उनको कमेंट करिए। चलिए तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं और अगले वीडियो में अगस्त मंथ के current affairs के साथ मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए thank you and take care.